Hi guys, welcome back to Shalini classes. First of all, good morning to everyone. शुभ प्रभात, कैसे हैं आप सब? होपफुली अच्छे होंगे। आज यहाँ पर हम पढ़ेंगे कंप्यूटर की क्लास अगेन करेंगे। यहाँ पर पढ़ेंगे चैप्टर टू। चैप्टर टू मैंने स्टार्ट कर दिया था, जो टॉपिक था उसके आगे कंटिन्यू करेंगे। मैंने आपको अनुप्रयोग के आधार पर कंप्यूटर के बारे में बताया था। तो चलिए मैं क्लास को स्टार्ट करने चल रही हूँ। डिस्कस करेंगे बहुत अच्छे टॉपिक पे, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न भी आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ध्यान से देखिएगा, कोई भी दिक्कत होती है तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। सबसे पहले करना क्या है, आपको क्वालिटी को इंक्रीज़ कर लीजिए ताकि आपको हर एक चीज़ क्लियर दिखाई दे। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए जिन्होंने अभी तक नहीं ज्वाइन किया, ताकि आपको हर एक अपडेट वहाँ पर मिल जाएगी, क्लास हो रही है नहीं हो रही, सारी चीज़ें, ठीक है आपको। और जो पहली बार आ रहे हैं Shalini Classes, उनका स्वागत है सभी का। आप सभी Shalini Classes के साथ बने रहिएगा, ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। कोई भी दिक्कत होती है तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर पूछिएगा, मैं आपको उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। चलिए देखते हैं। और टेलीग्राम को ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए क्योंकि आपको वहाँ पर हर एक चीज़ पता चलेगा, पीडीएफ भी मिलेगा वहाँ पर। तो लिंक आपको कहाँ मिलेगा, कमेंट बॉक्स में पिन करके, वहाँ से आप ज्वाइन करिए। कोई भी दिक्कत होगी तो बताइएगा। आइए देखते हैं हम क्या पढ़ने वाले हैं। Computer early in the morning है, दस ए एम पे क्लास चल रही है, ध्यान रखिएगा। कल भी चली थी, अभी भी चल रही है, ताकि आपको हर एक चीज़ अपडेट रहे और आप पढ़ते जाएँ। आइए आज बात करते हैं कंप्यूटर के प्रकार के बारे में ही पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पर आज जो है आकार के बेस पर डिवाइड होगा। कल हमने जब पढ़ा था तो वो कर्म के बेस पर डिवाइड था, कार्य के बेस, सॉरी कार्य नहीं कर्म, कर्म नहीं कार्य, उल्टा बता दिया मैंने। कार्य के बेस पर डिवाइड था कि अनुप्रयोग क्या है, इस्तेमाल क्या है, कैसे वो काम करते हैं, ठीक है। आज हम जो पढ़ेंगे वो आकार, शेप के अकॉर्डिंग कैसे डिवाइड किया गया है, उस पर यहाँ पर क्लासिफिकेशन, और दोनों से प्रश्न बनता है। एनालॉग, हाइब्रिड, डिजिटल जो तीन कल बताया था उससे भी बहुत प्रश्न बनता है और इससे भी बहुत प्रश्न बनता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से देखिएगा। आइए देखते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। टाइम हो चुका है, टाइम पर आ जाइए। जिन्होंने क्लास को अभी तक नहीं लाइक किया ज़रूर से ज़रूर क्लास को लाइक कर दें, ठीक है। हम यहाँ पर शेयर कर रहे हैं बहुत अच्छे इंटरेस्ट टॉपिक को, जिसमें आपको इंटरेस्ट आएगा, मज़ा आएगा और बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट भी है, स्कोरिंग सब्जेक्ट है, नंबर बहुत अच्छा मिल जाता है। आओ देखो क्या है यहाँ पर, कितने बेस डिवाइड किया गया आकार के आधार पर, चार। प्रश्न आएगा आपको कि आकार के आधार पर कंप्यूटर को कितने भागों में बांटा गया है, तो आप बताना होगा वहाँ पे बहुविकल्पी में आएगा कि चार प्रकारों में, ठीक है। कौन कौन सा, micro, mini, main frame, super, ठीक है। Micro, mini, main frame, super, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। Micro, mini, main frame, super. अब इनमें क्या क्या चीज़ें हैं ये ध्यान रखना है। तो माइक्रो क्या होता है, मिनी क्या होता है, मेन फ्रेम क्या होता है, सुपर कंप्यूटर क्या होता है, आइए एक एक करके जानेंगे, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं माइक्रो कंप्यूटर की। What do you mean by micro computer, प्रश्न आपको आएगा माइक्रो कंप्यूटर की परिभाषा बताइए।
माइक्रो कंप्यूटर से आप क्या समझते हैं वो बताइए। तो ऐसे कई सारे प्रश्न आपको हर एक सेक्शन से पूछे जाएंगे, जो कि आपको एक नंबर के दो नंबर प्रश्न में देखने को मिलेंगे। माइक्रो कंप्यूटर क्या होता है? माइक्रो कंप्यूटर तेज़ी से बढ़ता हुआ तथा व्यापक रूप में इस्तेमाल होने वाला कंप्यूटर, यानी कि तेज़ी से बढ़ता क्या है कि जिसकी डिमांड ज़्यादा होगी उसकी सप्लाई भी बहुत ज़्यादा होगी, जाहिर सी बात है। तो यहाँ पर है कि इतना तेज़ी से ये ग्रो कर रहा है, बहुत ही व्यापक विशाल तरीके से फैल रहा है, क्योंकि इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जा रहा है। यह सभी तरह के कंप्यूटर में सस्ता और हल्का है। ये जो कंप्यूटर है ये सबसे चीपेस्ट फॉर्म में कह सकते हैं, सस्ता भी है, हल्का यानी कि लाइट वेट है, उठाने में आसानी से उठ सकता है और आकार भी इसका सबसे छोटा है। इसी वजह से इसका नाम क्या है, माइक्रो कंप्यूटर। और सबसे ज़्यादा इस्तेमाल इसीलिए हो रहा है क्योंकि जो चीज़ सस्ती रहती है और क्वालिटी फुल रहती है, सभी लोग उसका ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। जो प्रोडक्ट आपको अच्छा मिलेगा, अच्छे प्राइस पे मिलेगा और क्वालिटी भी दमदार रहेगी, आप तो उसी प्रोडक्ट को यूज़ करोगे ना। महंगा प्रोडक्ट क्यों खरीदेगा कोई, अपने पैसे कोई क्यों वेस्ट करेगा, ठीक है। तो वही चीज़ है कि इसकी जो डिमांड बढ़ रही है वो इसी वजह से बढ़ रही है, क्योंकि ये बहुत सस्ता भी है और हल्का भी है, शेप भी बहुत छोटा है, ताकि इसको हम आसानी से मूव भी कर सकते हैं, ठीक है। आइए देखते हैं और बातें क्या है। इन कंप्यूटर को व्यक्तिगत उपयोग के लिए घर बाहर किसी भी कार्य क्षेत्र में लगाया जा सकता है। ये एक ऐसा कंप्यूटर होता है व्यक्तिगत उपयोग, जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो ये मेरा पर्सनल लैपटॉप है, ठीक है। मैं इसमें ना कुछ भी गाना देखूँ, पिक्चर देखूँ, गाना सुनूँ, आपको पढ़ाऊँ, कुछ और करूँ, कुछ भी करूँ, एनीथिंग, तो ये व्यक्तिगत मेरा है, इसको सिर्फ मैं एक्सेस करती हूँ और किसी को नहीं देती। तो यहाँ पर जो व्यक्तिगत की बात है तो इसको व्यक्तिगत यूज़ करने के लिए भी हम इस्तेमाल करते हैं, घरों में भी करते हैं और बाहर भी करते हैं, स्कूल में, कॉलेज में, हर जगह हो रहा है, हर फील्ड में इसका इस्तेमाल हो रहा है। इन कंप्यूटर को पर्सनल कंप्यूटर या पीसी कहते हैं। जैसे मेरे पास क्या है, मेरा अपना पीसी है, तो पीसी का फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा, आपको ऑब्जेक्टिव में पूछ लेता है। तो माइक्रो कंप्यूटर को क्या कहते हैं, पीसी भी कहा जाता है। इनका क्या होता है, माइक्रो कंप्यूटर एक ऐसा कंप्यूटर होता है, मैं आपसे प्रश्न पूछती हूँ कि माइक्रो कंप्यूटर क्या होता है, तो आप लिखेंगे, बताएंगे मुझे, मैम माइक्रो कंप्यूटर एक ऐसा कंप्यूटर होता है जिसका व्यक्तिगत उपयोग किया जाता है, घरों में भी किया जाता है और बहुत सारे बाहर के क्षेत्रों में भी किया जाता है। ये मैम एक ऐसा कंप्यूटर होता है जो सस्ता है, इसका आकार छोटा है और बहुत ज़्यादा ही इसकी डिमांड भी है, काफ़ी उपयोग में भी लाया जा रहा है और इसका आकार भी बहुत छोटा है, ठीक है। इतनी बात आपको बतानी है। देखिए आपको यहाँ जो बातें लिखी हुई हैं, आप इसको, ये बातों को आपको उससे समझना है कि क्या है और मैं क्या समझा रही हूँ। आपको लिखना अपने शब्दों में आंसर होगा, हर एक विषय में आपको अपने शब्दों में लिखना होगा, ठीक है। आइए आगे। इस प्रकार के कंप्यूटर को सामान्य उद्देश्य जैसे मनोरंजन, एंटरटेनमेंट, मूवी, गेम्स, कुछ भी करने के लिए, पढ़ाई करने के लिए, घर और कार्यालय इस्तेमाल करने के लिए हम इसका यूज़ करते हैं और इसीलिए इसको बनाया गया है, ठीक है। चलें आगे, एक समझ में आ गया ना। देखिए छोटा टॉपिक आराम से देख लिया हमने। आगे आओ, मिनी कंप्यूटर क्या होता है? मिनी कंप्यूटर को मिड रेंज कंप्यूटर कहते हैं। आपको प्रश्न आएगा, प्रश्न आता है, सारे कंप्यूटर की परिभाषा आती है, सारे कंप्यूटर की परिभाषा लिखने को आती है, ध्यान रखिएगा।
मिनी कंप्यूटर क्या होता है? तो वो मिनी कंप्यूटर मिड रेंज भी कहलाता है। इसको इनका इस्तेमाल छोटे व्यवसाय और व्यावसायिक प्रतिष्ठानों द्वारा किया जाता है। छोटे छोटे स्मॉल इंडस्ट्रीज़ के व्यवसाय होते हैं, मतलब जैसे जैसे आप सोचिए रिलायंस के बारे में आप जानते हैं ना, रिलायंस अंबानी, जियो अंबानी, जियो को जानते हैं ना, जियो कंपनी, रिलायंस, टाटा, अनिल अंबानी के बारे में जानते हैं कि नहीं जानते हैं? अनिल अंबानी, मुकेश अंबानी, दोनों भाई भाई। तो इन लोग का क्या है, जियो का इनका काम है, ये जो जियो का मोबाइल लेके आए हुए हैं, जियो का नेट देते हैं, सब कुछ देते हैं, आप जियो का सिम इस्तेमाल करते हैं। तो मुंबई में रहने वाले मतलब इनका सब कुछ वहाँ पर है, बहुत सारी इनकी मेन ऑफिस वहाँ पर है, सब कुछ तमाम चीज़ें हैं। लेकिन अब यहाँ पर जहाँ जहाँ आपका घर है, गली है, मोहल्ला, वहाँ पर भी तो एक छोटा छोटा सेंटर पड़ा है कि नहीं। तो छोटा व्यवसाय वही हो गया जो वो कहते हैं ब्रांच कहते हैं, शाखा कहते हैं, फ्रेंचाइजी कहते हैं। जैसे डोमिनोज़ है, डोमिनोज़ सेंटर कहाँ है, डोमिनोज़ का हेडक्वार्टर कम, डोमिनोज़ जो कंपनी बनी वो एक्चुअल में कहाँ है, और यहाँ पर हर जगह पे, हर जगह पे, हर ज़िले में डोमिनोज़ अवेलेबल है, है कि नहीं है? आप मैकडी जाते हो कि नहीं जाते हो बर्गर पिज़्ज़ा खाने के लिए? जाते हो ना फ्रेंच फ्राई खाने के लिए? तो मैकडी का भी हर जगह है। तो वही चीज़ फिर जो ज़िलों ज़िलों में मैकडी अवेलेबल है वो क्या है, छोटी ब्रांचेस है। तो इसी तरीके से यहाँ पर है कि जो छोटे व्यवसाय हैं, जो उनकी शाखा है, जो उनकी पार्ट है, वहाँ पर इनका ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा भी। मिनी कंप्यूटर को सिंगल सिंगल यूज़र के लिए विकसित नहीं किया गया है। अब यहाँ पर जब व्यवसाय की बात आ गई ना, तो छोटे व्यवसाय में कम लोग होंगे, बात अच्छी है, लेकिन सिंगल यूज़र नहीं होता है। मिनी कंप्यूटर नाम मिनी भले है, लेकिन सिंगल यूज़र नहीं, इसको कई सारे लोग यूज़ करते हैं। एक किसी सिर्फ सिंगल बंदे को यूज़ करने के लिए इसको नहीं बनाया गया, कई लोगों को यूज़ करने के लिए इसको बनाया गया है। इनको एक कंपनी के द्वारा अपने एक विभाग विशेष में किसी कार्य विशेष को करने में उपयोग में लाया जाता है। मतलब किसी कंपनी में कोई स्पेशल कार्य होता है, उसको करने के लिए इसको कंपनी वाले खरीदते हैं और कंपनी में इसको रखते हैं। ठीक है, और कई लोग इसको एक्सेस कर सकते हैं, कोई पर्टिकुलर एक ही बंदा इसको एक्सेस करेगा ऐसा कुछ भी रूल नहीं होता है। ये कंप्यूटर मध्यम आकार के कंप्यूटर होते हैं, इनका जो आकार होता है वो मीडियम साइज़ का होता है। ठीक, ये कंप्यूटर माइक्रो कंप्यूटर की तुलना में अधिक कार्यक्षमताशील होते हैं। जो ऊपर हमने माइक्रो के बारे में पढ़ा, ये कंप्यूटर जो होते हैं इनकी जो कार्य करने की कैपेसिटी होती है उनसे ज़्यादा होती है। ठीक है, ध्यान से सुन लेना, माइक्रो कंप्यूटर की कैपेसिटी मिनी कंप्यूटर से कम होती है, मिनी कंप्यूटर की कैपेसिटी माइक्रो से ज़्यादा होती है। मिनी कंप्यूटर जो है वो ज़्यादा काम करेगा, अगर अगर माइक्रो कंप्यूटर पाँच घंटे काम करेगा तो मिनी कंप्यूटर जो है छः घंटे काम करेगा, नहीं तो आठ घंटे काम करेगा। ठीक है, उससे दो तीन घंटा ज़्यादा काम करेगा। मिनी कंप्यूटर की कीमत माइक्रो कंप्यूटर से अधिक है। मिनी कंप्यूटर की जो पैसे की वैल्यू है वो माइक्रो से ज़्यादा है, क्योंकि उसको कई सारे लोग एक्सेस करते हैं। ठीक है, और ये काफ़ी अच्छा है क्योंकि जो जितना आपको काम देगा आप उसकी डिमांड भी तो ज़्यादा रहेगी, जो जितना आपको काम आप किसी चीज़ का इस्तेमाल करोगे उसका पैसा भी तो ज़्यादा रहेगा, तो वही चीज़ है। इन कंप्यूटर की व्यक्तिगत रूप से नहीं, इनको कोई भी बंदा व्यक्तिगत रूप से अपने पर्सनली काम करने के लिए इसको नहीं खरीदता। अगर उसको खरीदना है तो वो माइक्रो को खरीदता है, मिनी को नहीं खरीदता।
इन कंप्यूटर को छोटा और मध्यम आकार की कंपनी, इनको जो स्मॉल इंडस्ट्रीज़ हैं, जो छो-, छोटी बैंकें हैं, शाखाएं बैंक हैं, जो प्राइवेट बैंक हैं, जो छोटे छोटे, जो जो छोटे छोटे काम के उद्योग हैं, वहाँ पर प्रयोग किया जाता है। इन कंप्यूटर पर एक साथ एक से अधिक कार्य लोग कर सकते हैं, मतलब एक से ज़्यादा दो तीन लोग, पाँच लोग, छः लोग बैठ के इस पर क्या कर सकते हैं, आराम से काम कर सकते हैं। मिनी कंप्यूटर में एक से अधिक सीपीयू होते हैं, क्योंकि इसमें एक से ज़्यादा सीपीयू होते हैं। माइक्रो कंप्यूटर में सिर्फ एक सीपीयू होता है। सीपीयू का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है। फुल फॉर्म आता है कंप्यूटर में, ध्यान रखिएगा। फुल फॉर्म जितने मिलते जाए नोट डाउन करते जाइए, ठीक है। क्लियर? मिनी समझ गए कि नहीं समझ गए? मिनी आया कि नहीं आया? नाम मिनी है, काम बहुत अच्छे अच्छे हैं इनके, ध्यान से देखिएगा। तो मैंने आपको दोनों बताया, माइक्रो कंप्यूटर भी बताया और मैंने आपको क्या बताया, मिनी कंप्यूटर भी बताया। क्लियर हुआ? आइए आगे चलते हैं, देखते हैं कुछ और चीज़ें। मिनी कंप्यूटर का उपयोग यातायात के यात्रियों के आरक्षण के लिए, आरक्षण प्रणाली, बैंकों के बैंकिंग में, मतलब बैंक में, और जो है जैसे आप प्लेन से जाते हैं, आप लोग बहुत सारे लोग फ़्लाइट से इस्तेमाल किए होंगे, फ़्लाइट से गए आए होंगे, ठीक है। तो देखिए वहाँ पर पूरा चार्ट बोर्ड दिखता रहता है, वो सब क्या है, सब टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके किया जाता है। तो वही सारी चीज़ें हैं कि हर चीज़ बताना करना, बैंक का, कर्मचारी का वेतन, पेट्रोल वगैरह वगैरह सब बहुत कुछ होता है जो इसका इस्तेमाल यहाँ पर किया जाता है। ओके, आओ तीसरे पे आओ। मेन फ्रेम क्या होता है? Main frame, main frame computer ऊपर वर्णित सभी कंप्यूटर से अधिक तेज चलता है। मतलब आपने ऊपर दो को पढ़ा, उनसे तेज़ ये है, मतलब एक के बाद एक से बढ़कर एक है। एक शेर तो दूसरा सवा शेर, सुना है कि नहीं सुना है? बाप बेटा क्या है, बेटा नंबर ही, बाप नंबर ही तो बेटा दस नंबर ही। पिक्चर आई थी ना एक बहुत पहले गोविंदा की। तो यहाँ पर क्या ध्यान रखना है कि जितने भी कंप्यूटर आ रहे हैं ना, वो एक से बढ़कर एक ही क्वालिटी में सुपर है। तो मेन फ्रेम एक ऐसा कंप्यूटर है जो अभी आप तक आपने मिनी पढ़ा और माइक्रो पढ़ा, उनसे सबसे तेज़ चलने वाला कंप्यूटर है और क्षमतावान भी है। इसके अंदर काम करने की कैपेसिटी ज़्यादा है, जितनी कैपेसिटी इसके अंदर है उतना ना तो मिनी के अंदर है और ना ही मेन के अंदर है, ठीक है। ना तो मिनी के अंदर है ना ही माइक्रो के अंदर है, मेन के अंदर तो है ही है। इनका इस्तेमाल सरकारी ऑफिस में, बड़े-बड़े उद्योगों में, बड़ी-बड़ी सरकारी विभाग में, बड़ी-बड़ी कंपनी में इनका जो है आंकड़ों को संग्रहित करने के लिए, डाटा को कलेक्ट करके रखने के लिए, डा-, सारे डाटा को विजुअली तौर पर कलेक्ट करके रखने के लिए इनका प्रयोग किया जाता है। ये कंप्यूटर आकार में बहुत बड़े होते हैं। इनका जो आकार होता है वो एक टेबल या एक कह सकते हैं और, और ज़्यादा बड़ा इतना नहीं, काफ़ी बड़ा होता है, क्योंकि इनमें स्टोरेज क्षमता ज़्यादा होती है। और सरकारी विभाग है, बैंक है, तो उन लोगों में लॉकर वॉकर जो होता है वो सब तमाम चीज़ें सब सेटअप होती है। तो हर जगह इनका जितना जैसा जितनी आपको कोई यूज़ लेनी होगी आप उतना ही बड़ा तो कमरा बनवाओगे, तो उसी तरीके से है, ठीक है। तो इनको जो बड़े-बड़े उद्योग हैं जहाँ पे बड़ा-बड़ा स्टोर करके रखना है वहाँ पर इनका इस्तेमाल किया जाता है और वही लोग इनको परचेज़ भी करते हैं। इनको आम पब्लिक नहीं परचेज़ करती है क्योंकि उनके काम का नहीं है ना, इसलिए।
मेन फ्रेम आकार में बहुत छोटे होते हैं। यहाँ पर ये गल, यहाँ पर देखिए क्या बात बताई गई है, इनका जो आकार है ये यहाँ पर कह सकते हैं कि बहुत छोटे होते हैं और इनकी भंडारण क्षमता भी अधिक होती है। मेन फ्रेम पता है ये बहुत, ये जो यहाँ पर ये आकार बहुत छोटे होते हैं, ये यहाँ पर गलत हो गया, इसको आप मत ध्यान देना क्योंकि ये देखो ये कंप्यूटर आकार में बड़े होते हैं, एक बार बड़ा एक बार छोटा, ये गलती हो गई, टाइपिंग में ध्यान नहीं दिया क्योंकि जल्दी जल्दी में टाइपिंग करना रहता है तो ध्यान नहीं दिया, तो ये लाइन काट देना, इसको मत देखना, ये गलत है, ठीक है। इनका आकार बड़ा होता है तभी इनके अंदर स्टोर करने की क्षमता ज़्यादा, जितना बड़ा आपका जितना बड़ा आपका स्टोर रूम होगा उतना ही सामान उसमें आएगा, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इनकी जो भंडारण क्षमता है वो बहुत ज़्यादा है, तभी इसमें ज़्यादा डाटा स्टोर करके आप रख सकते हैं। इनमें अधिक मात्रा में बहुत ही तीव्र गति से डाटा को प्रोसेस करने की क्षमता होती है, मतलब काम करने की जो क्षमता है, जो मिनी और माइक्रो कंप्यूटर एक कोई काम है उसको अगर मिनी और माइक्रो मिलके दो घंटे में करेंगे तो ये उस काम को पाँच मिनट या छः मिनट में कर देगा। तो देखिए कितना फ़र्क है। तो काम करने की जो स्पीड है वो सबसे ज़्यादा इसकी है, मेन फ्रेम की मिनी और माइक्रो से ज़्यादा है। बैंक में, सरकारी विभाग में केंद्रीय कंप्यूटर के रूप में इसको एक मेन हब के तौर पर इसको वहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि बैंक वैंक में अगर काम फटाफट नहीं होगा तो ट्रांजैक्शन वगैरह डिले हो जाएगा ना, दिक्कत हो जाएगी ना। लोग ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं, वो सब जो आता जाता पैसा है यहाँ से वहाँ ट्रांसफ़र होता है, ये सब क्या है, इतनी फास्ट टेक्नोलॉजी है, आप आँख बंद करेंगे पैसा ट्रांसफ़र हो जाता है। कहाँ से होता है? आप ऑनलाइन पेमेंट फ़ो, फ़ोन पे, गूगल पे, भीम वगैरह वगैरह आप वो पेटीएम इस्तेमाल करते हैं ना, आप आँख पलक नहीं झपकाएंगे तब पैसा ट्रांसफ़र हो जाता है। तो कैसे होता है ये सब? तो यही सारी चीज़ें, ये जब तेज़ काम नहीं करेंगे तो ये होगा ही नहीं, एक घंटे लग जाएंगे आपको। तो क्यों बैंक खुलेगी दस बजे, तो क्यों आप जाएंगे, तो क्यों पैसा निकलेगा, क्यों पैसा कैसे कैम जाएगा। तो यही तो है आधुनिकीकरण। ये कंप्यूटर चौबीस घंटे कार्य कर सकते हैं। ये कंप्यूटर इतने क्षमतावान होते हैं कि चौबीस घंटे नॉन स्टॉप ये कार्य कर सकते हैं। इन कंप्यूटर इन इन कंप्यूटर्स पर सैकड़ों यूजर्स एक साथ, इस पर सैकड़ों लोग एक साथ बैठ के काम कर सकते हैं, ठीक है। इसीलिए बड़े बड़े विभागों विभाग में, सेक्टर में इनका इस्तेमाल किया जाता है। मेन फ्रेम कंप्यूटर को एक नेटवर्क और माइक्रो कंप्यूटर के साथ आपस में जोड़, इसको क्या करते हैं, मेन फ्रेम कंप्यूटर जो होता है एक बड़े से नेटवर्क के साथ जोड़ा जाता है। यहाँ भी लिंक, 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 यहाँ पर, तभी तो ढेर सारे लोग काम करेंगे, क्योंकि अकेले बैठ के थोड़ी कर पाएंगे इस तरीके से, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, जैसे उपयोगकर्ता द्वारा खरीदा गया ब्यौरा रखना, क्या क्या स्टोर करते हैं, कितना सामान खरीदा गया वो रखेंगे, कितना माल आया गोदाम में वो रखें, कितना माल बचा हुआ वो रखें, कौन कौन सी कंपनी का ये वैरायटी है तो वो रखेंगे, भुगतान का ब्यौरा रखेंगे, कितना खर्चा हुआ, हमारा कितनी लागत लगी, कितना हमको प्रॉफिट हुआ, नोटिस कोई भेजनी उसको रखेंगे, कर्मचारी को कितने कितने लोग को सैलरी दे दी गई, किस किस सेक्टर में दे दी गई उनको रखेंगे, टैक्स वगैरह का पूरा डाटा रखेंगे, ठीक है। मेन फ्रेम कंप्यूटर में ऐसे कौन कौन सा आ जाएगा, आईबीएम यहाँ पर दे रहा है चार हज़ार तीन सौ इक्यासी एक, यहाँ पर I C L thirty nine series और सी डी सी साइकिल, ये साइबर साइकिल सीरीज़। तो ये वाला ज़्यादा ध्यान रखना, ये दो तो नहीं पूछता है, ये मैंने ले लिया ऐसे ही, लेकिन ये पूछता है।
अभी अच्छा आज मैं उदाहरण लिखना भूल गई ना, कल चलो कोई बात नहीं, उदाहरण भी हम टेली वहाँ पर भेज देंगे, ठीक है, ग्रुप में हम भेज देंगे, वहाँ पर आप लोग उदाहरण देख के अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा, ठीक है। चलें आगे, आइए अब बारी है बड़े वाले की, सबसे बड़ा सुपर कंप्यूटर, सबसे ऊपर सुपर कंप्यूटर क्या होता है, बहुत प्रश्न आता है। कल का परसों जो टेस्ट लिया तो उसमें बहुत कुछ मैंने ऐसे क्वेश्चंस लिए थे ना, मेन फ्रेम मिनी वगैरह के, तो वही चीज़ें। अब सुपर कंप्यूटर है क्या ये देखो, ये कंप्यूटर आकार में बहुत विशाल और खर्चीले होते हैं, सबसे महंगे होते हैं और सबसे बड़े होते हैं, सबसे विशाल होते हैं। इनका उपयोग बड़े संगठनों द्वारा शोध कार्य में, मौसम भविष्यवाणी, तकनीकी आदि में किया जाता है। इनका जो वर्क है कहाँ पर इस्तेमाल होता है, तो आप कहेंगे कि मैम जहाँ पर रिसर्च होता है वहाँ पर सुपर कंप्यूटर का इस्तेमाल किया जाता है। मैम जहाँ पर भविष्यवाणी की जाती है वहाँ पर, जहाँ पर वेदर फोरकास्टिंग की जाती है वहाँ पर, हम अलग अलग फील्ड के सेक्टर में इनका हम बहुत विशाल तौर पर प्रयोग करते हैं। सुपर कंप्यूटर अब तक का सुपर सबसे तेज़ कंप्यूटर है जो अमेरिका ने बनाया है, ठीक है। सुपर कंप्यूटर सबसे तेज़ कंप्यूटर होता है, इसीलिए इसका नाम सुपर कंप्यूटर रखा गया कि सारे कंप्यूटर सबसे बेस्ट है क्योंकि बहुत तेज़ काम करता है, ठीक है। अब देखिए भारत में पहला सुपर कंप्यूटर का जो नाम है वो है परम एट थाउजेंड। क्या नाम है उसका नाम, जो भारत का इंडिया का सुपर कंप्यूटर है उसका नाम है परम एट थाउजेंड, ठीक है। ये कब बना था, नाइनटीन नाइन्टी वन में बना था। कब, नाइनटीन नाइन्टी वन में। परम कंप्यूटर को भारत सरकार की एक संस्था है सी डैक, उसने बनाया था, ठीक है। परम को कौन बनाया था, तो परम को भारत की इंडिया की एक संस्था है, इंस्टीट्यूशन, एक इंस्टीट्यूट है कह सकते हैं प्रकार से, कि ये क्या है, उनका नाम है सी डैक। इन्होंने परम को बनाया था। किसको बनाया था, भारत के पहले सुपर कंप्यूटर परम एट थाउजेंड को कब बनाया था, नाइनटीन नाइन्टी वन में बनाया था। किसने बनाया था, तो सी डैक ने बनाया था। प्रश्न आता है, ध्यान रखिएगा। परम के बाद भारत में बहुत सारे सुपर कंप्यूटर बने, सिर्फ परम ही नहीं बना, बहुत सारा बना। फिर है सुपर कंप्यूटर का प्रयोग बड़े वैज्ञानिक और शोध प्रयोगशालाओं में शोध कार्य के लिए, यानी कि रिसर्च करने के लिए, कोई चीज़ सर्च करने के लिए प्रयोग किया जाता है। अंतरिक्ष यात्री, अंतरिक्ष यात्रा के लिए जो अंतरिक्ष यात्री को भेजना होता है वो उनके उनके बारे में, मतलब मौसम सही है, जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए, क्या है, कैसी कंडीशन है, तो ये सब उनके तहत ये लोग वहाँ पर जाते हैं। जो लिंकअप होता है वो सब ये इसी इसी सिस्टम के थ्रू होता है, ठीक है। मौसम की भविष्यवाणी करना, मौसम के बारे में भविष्यवाणी करना, मौसम आज ये होगा, कल ये होगा, परसों ये होगा, ये सब। उच्च गुणवत्ता की एनिमेशन और चित्रों का निर्माण करना, हाई क्वालिटी का एनिमेशन करना, ठीक है, तो उसमें इस्तेमाल करते हैं ये लोग, जिन्हें केवल सुपर कंप्यूटर ही कर सकते हैं। ये ऐसे कार्य होते हैं जिनमें सिर्फ सुपर कंप्यूटर में ये कार्य करने की क्षमता होती है, बाकी किसी कंप्यूटर में नहीं होती है। जो आपने इससे पहले ऊपर तीन को पढ़ा था उनमें ये खूबी ही नहीं होती है। भारत के परम नाम का सुपर कंप्यूटर है जिसे भारत के वैज्ञानिक ने तैयार किया। इसको भारत के साइंटिस्ट ने बनाया, इसलिए भारत का है परम एट थाउजेंड। परम कंप्यूटर का विकास जो है वो विकसित रूप परम जो है वो दस हज़ार है। जो इसका सबसे डेवलप रूप है, जो सबसे एक जिसमें सारी कोई कमी नहीं, सबसे बेस्ट है, टॉप क्वालिटी का ए वन है, वो है परम एक दस हज़ार। क्या है परम दस हज़ार? इसके अलावा बहुत सारे हैं जैसे कैरे टू, कैरे एक्स एम पी चौबीस, एन ई सी पाँच सौ, तो ये सब और भी सुपर कंप्यूटर के नाम हैं। लेकिन प्रश्न यहाँ पर क्या आता है, ये परम एट थाउजेंड वाला, परम टेन थाउजेंड वाला, ये प्रश्न ज़्यादा आता है। ठीक है फ्रेंड्स, क्लियर हुआ यहाँ तक, सबको समझ में आया? तो फ्रेंड्स ये रही आज की आपकी छोटी सी क्लास बीस मिनट की, ये भी इसी तरीके से जैसे मैंने आपको कल दिया था। सुबह की क्लास हम छोटी रखेंगे ताकि किसी को प्रॉब्लम ना हो। आप आइए, पढ़िए, समझिए, फिर जाके अपना पूरा रिवाइज़ करिए, नोट्स बनाइए। क्लासेस से भी नोट्स बनाने का प्रयास किया करिए। जब मैं पढ़ाती रहा करूँ तो आप लोग लिखने का भी प्रयास कर सकते हैं, क्योंकि लिखना ज़रूर है, चाहे अब लिखिए, चाहे मैं पीडीएफ दे दूँगी तब लिख लीजिएगा। ठीक है, पीडीएफ आपको मिल जाएगा, परेशान नहीं हुई, जल्दी ही दे दूँगी सारा पीडीएफ एक साथ फिर दे दूँगी ताकि आप सारा कुछ कर पाएँ। कोई दिक्कत होगी तो बताइएगा, कोई प्रॉब्लम होगी तो मैं उसको सॉल्व ज़रूर करूँगी। समझ में आया कि नहीं आया? समझ गए? जिन्होंने क्लास को अभी तक नहीं लाइक किया और इतना अच्छा सेशन रहा है, सुबह मैंने आपको इतनी अच्छी अच्छी बातें बताई हैं, तो एक लाइक तो बनता है ना, लाइक तो करिए ज़रूर से ज़रूर। जाने जाने से पहले सभी तो लोग कमेंट करिएगा कि आपको समझ में आया, कोई दिक्कत होगी तो बताइएगा, फिर मैं बता दूँगी। ठीक है, मैं बता दूँगी। एक दिन मैं फिर डाउट क्लास रखूँगी तो उसमें आपका रिवाइज़ करवा दूँगी ताकि आपका कोई टॉपिक फंसे ना और सब कुछ प्रिपेयर होता। जैसे आप प्रिपेयर करेंगे वैसे टेस्ट भी लूँगी आपका, जैसे मैंने लिया था तो टेस्ट भी तैयार हो जाएगा, क्वेश्चंस भी तैयार हो जाएगा। क्लियर? चलिए फ्रेंड्स, फिर आपको ये क्लास आपकी हो गई अर्ली इन द मॉर्निंग दस बजे की, मैंने आपको कंप्यूटर पढ़ाया। इसी तरीके से कंप्यूटर मैथ को थोड़ा कंटिन्यू करेंगे, सभी सब्जेक्ट लेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं शाम को चार बजे, फिर पाँच बजे मिलेंगे। दो क्लास आपको शाम को होती है और सुबह एक क्लास, दस, तीन क्लास मैं आपको दे रही हूँ। दोस्तों मैं इससे ज़्यादा आपके लिए अभी मेहनत नहीं कर सकती, तीन क्लास बहुत है आपके लिए। पढ़ते रहिए, मेरा सपोर्ट करिए, अपना साथ दीजिए। आप मेरे साथ रहेंगे, दुगनी मेहनत करेंगे तो मैं आपको चार गुना मेहनत करके दूंगी ताकि आपका हर एक चीज़ बहुत अच्छा हो जाए। शाम को मिलते हैं, तब तक के लिए take care and thanks for watching to everyone, bye, see you soon.